हरिवंश राय बच्चन के द्वारा लिखा गया जो पोयम है, कविता है, आ रही है रवि की सवारी, ठीक है, तो उसका भावार्थ तो समझेंगे। सबसे पहले इनके जीवनी को अध्ययन करते हैं, ऑब्जेक्टिव जो है हमसे सॉल्व हो पाएगा आपसे, और जीवनी जानना चाहिए। ऐसे हिंदी में जो है कवि के बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी होता है। हरिवंश राय बच्चन का जन्म उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद शहर में 27 नवंबर 1907 ईस्वी को हुआ था। हरिवंश राय बच्चन का जन्म कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश में के इलाहाबाद शहर में हुआ था। कब? 27 नवंबर 1907 ईस्वी को। बच्चन माता पिता द्वारा प्यार से दिया गया नाम था, मतलब उनका नाम जो है बच्चन था नहीं, उनके माता पिता जो है प्यार से उनका नाम दिए बच्चन, ठीक है। और जि, जिसे इन्होंने अपना उपनाम बना लिया, बाद में उपनाम बना लिया। बच्चन जी कुछ समय तक विश्वविद्यालय में प्राध्यापक रहने के बाद भारतीय विदेश सेवा में चले गए थे। विद्यालय में प्रधानाध्यापक के रूप में काम किया और बाद में भारतीय विदेश सेवा में चले गए। उस दौरान इन्होंने कई देशों का भ्रमण किया और मंच पर ओजस्वी वाणी में काव्य पाठ के लिए विख्यात हुए। कई देश घूमे और काव्य पाठ मंच पर जा जा करके किए, जिसमें विख्यात हुए। बच्चन बच्चन जी की कविताएं सहज और संवेदनशील है, संवेदनशील कविताएं हैं। इनकी रचनाओं में व्यक्ति वेदना, राष्ट्र चेतना और जीवन दर्शन के स्वर मिलते हैं। व्यक्ति वेदना, उसके बाद जीवन दर्शन के, राष्ट्र चेतना और जीवन दर्शन के स्वर मिलते हैं। इन्होंने आत्मविश्लेषण वाली कविताएं भी लिखी है। राजनीतिक जीवन के ढोंग, आत्मविश्लेषण की कविताएं जैसे कि राजनीतिक जीवन के ढोंग, सामाजिक असमानता और कुरीतियाँ पर इन्होंने तीखे व्यंग्य की। मतलब सामाजिक असमानता और कुरीतियाँ पर जो है इन्होंने तीखे व्यंग्य किए। आगे जो है हम समझते हैं कवि कविता के अलावा बच्चन जी ने अपनी आत्मकथा अपनी आत्मकथा भी लिखी है जो हिंदी गद्य की बेजोड़ कृति मानी गई है। मतलब आत्मकथा तो गद्य ही होता है और जो बेजोड़ कृति हिंदी की मानी गई है। 2003 ईस्वी में मुंबई में इनका निधन हो गया, 2003 में इनकी मृत्यु हो गई। बच्चन जी की प्रमुख कृतियाँ हैं मधुशाला, इनका जो प्रमुख कृतियाँ मधुशाला, मधुबाला, निशा निमंत्रण, एकांत संगीत, मिलन यामिनी, आरती और अंगारे, टूटती चट्टाने, रूप तरंगिनी, ये सभी क्या है? कविता संग्रह। और आत्मकथा के चार खंड है, क्या भूलूं क्या याद करूं, नीर का निर्माण फिर, बसेरे से दूर तथा दस द्वार से सोपन तक, ये इनके द्वारा लिखित कविताएं का कविताओं का संग्रह है। आगे देखिए इनके बारे में, आगे ये लिखते हैं कि इनके बारे में बच्चन जी साहित्य अकादमी पुरस्कार, सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार और सरस्वती सरस्वती सम्मान से क्या हुए? सम्मानित किए गए। अब इनको पुरस्कार भी मिला था। आगे देखिए, प्रस्तुत कविता आ रही रवि की सवारी बच्चन जी के कविता संकलन निशा निमंत्रण से ली गई। निशा निमंत्रण में इनका ये कविता संकलन है, उसी से ये आ रही रवि की सवारी ली गई है। इन्होंने इस कविता यह कविता अपनी प्रथम पत्नी, इनकी प्रथम पत्नी श्यामा देवी, उनकी मृत्यु के बाद लिखी थी। युग जीवन की निराशा हो, निराशा को मस्ती में रूपांतरित कर लेने वाला बच्चन जी के व्यक्तिगत जीवन में जब वह घटना घटी तो फिर वह मधु के गीत नहीं गा सके। मतलब देखिए, उनकी जो पत्नी जब मृत्यु हुई तो जीवन के निराशा को मस्ती में रूपांतरित करने वाले कवि थे बच्चन जी, लेकिन जब व्यक्तिगत खुद पर जब घटना घटी तो फिर वे प्रसन्न नहीं हो सके। धीरे धीरे बच्चन जी निष्क्रियता की परिधि से बाहर निकले तो एक दिन अनायास कविता की एक पंक्ति की अंतर से फूट पड़ी। कविता की पंक्ति उनके अंदर से फूट पड़ी, मतलब उनसे बाहर निकले निष्क्रियता की परिधि, मतलब दुख से बाहर निकले, तो ये कविता तब उन्होंने लिखे थे। आगे देखिए, यह निशा निमंत्रण की पहली पंक्ति थी और साथ ही कवि की अपनी काव्य यात्रा के दूसरे चरण में प्रवेश। काव्य यात्रा के दूसरे चरण में इसी कविता के कारण प्रवेश किए। निशा निमंत्रण में बच्चन की काव्य प्रतिभा का विस्फोट हुआ है। दिन जल्दी जल्दी ढलता है, उसके बाद से निशा के आगमन की व्यथा कथा शुरू होती है और जैसे जैसे निशा गहराती है अवसाद बढ़ता है, फिर भोर में आशा की पहली किरण फूटती है और सब कुछ कुछ देर और कुछ देर बाद क्षितिज पर संभावनाओं का सूरज झांकता दिखाई देता है। देखिए, कितना भी दिक्कत क्यों ना होता है, जब सुबह होती है तो क्या होता है, आशा की किरणें आती है और जो भी संभावनाएं की नई किरणें दिखाई देती है। यह सूर्य बच्चन के जीवन का नया सूर्य तो नया सूर्य तो है ही, साथ ही राष्ट्रीय जीवन में स्वाधीनता और नवनिर्माण का सूर्य भी है। चलिए chapter में आते हैं। देखिए chapter आपका है आ रही रवि की सवारी। तो इसका जो फर्स्ट पंक्ति है उसमें देखिए, नव नव किरण का रथ सजा है, कली कुसुम से पथ सजा है। नए किरण का रथ सजा है, कली कुसुम से पथ सजा है, बादलों से अनुचरों ने स्वर्ण की पोशाक धरी, आ रही रवि की सवारी। रवि यहाँ सूर्य को कहा है। देखिए, सूर्य उदय का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि सूर्य उदय के समय सूर्य नई किरणों से सजा रथ पर सवार दिखाई मालूम पड़ता है, सवार प्रतीत होता है, रथ पर सवार प्रतीत होता है। और उस समय कलियां, फूलों की जो कलियां होती है, प्राकृतिक सज धज जाती है और बादल जो होते हैं जलपूर्ण बादल की लाल किरणें पड़ने से, सूरज का लाल किरणें सुबह जब जलपूर्ण बादल पर पड़ती है तो सुनहले रंग की हो जाती है। सुबह सुबह आप देखते हुए बादल वाले दिन कवि को यह दृश्य ऐसा प्रतीत होता है जैसे कोई राजा सोने की पोशाक पहन करके रथ पर सवार होकर के क्या हो रहा है, आ रहा है। सूरज जब आता है तो कवि को ऐसा प्रतीत होता है कि कोई राजा जो है सोने की पोशाक कपड़ा पहन करके क्या कर रही है, सवारी करके आ रही है। आगे देखिए दूसरा स्टेंजा जो है, विहग बंदी और चारण गा रहे हैं कृति गायन, छोड़कर मैदान भागी तारकों की फौज सारी, आ रही रवि की सवारी। देखिए विहग बंदी और चारण, विहग बंदी, कवि बच्चन जी कहते हैं कि सूर्य उदय के समय पक्षी जो होते हैं कलरव करने लगते हैं, मतलब गाने लगते हैं। तो वही कहते हैं बंदी तथा चारण ईश्वर अथवा राजा के गुणगान करने लगते हैं तथा सूरज के प्रकाश में आकाश में टिमटिमाते तारे, प्रकाश जब सूरज जब उगता है तो तारे आकाश के क्या होते हैं, विलीन हो जाते हैं, मतलब टिमटिमाते तारे प्रकाशहीन अर्थात लुप्त हो जाते हैं। इस प्रकार कवि को सूर्योदय के समय का दृश्य दिखाई देता है। अब देखिए ध्यान से कविता जो लिखा जाता है ना, सोच करके पूरा विलीन होकर उस चीज़ में, तो कवि इस प्रकार से लिखें। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपका है, कवि लिखे हैं, चाहता चाहता उछलूं विजय कह, चाहता उछलूं विजय कह, पर ठिठकता देखकर यह रात का राजा खड़ा है राह में बनकर भिखारी, आ रही रवि की सवारी। देखिए किस प्रकार से कवि लिखते हैं। कवि कहते हैं कि सूरज उदय के इस दृश्य को देखकर मन प्रसन्न हो उठता है, परंतु क्या होता है, मन इतना खुश होता है कि मन करता है उछलूं, परंतु होता क्या है कि चांद को देखकर मन पुनः दुखी हो उठता है। संसार में कुछ भी शाश्वत नहीं है, मतलब प्रत्येक व्यक्ति या वस्तु का जो है विनाश निश्चित रूप से पतन जो होता है होता ही है, एक ना एक दिन सब क्या होते हैं, खत्म होते हैं। तो इस प्रकार से हमने इस वीडियो में आ रही रवि की सवारी का भावार्थ जाना। इसके बाद जो देखिए क्वेश्चन आंसर है, आपको जानना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो।